हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है नई वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे rhizosphere एंड Phyllosphere के बारे में। ये दोनों क्या हैं, इनके कंसेप्ट के बारे में, परिभाषा के बारे में और इन दोनों के बीच में क्या अंतर होता है और पौधे में, पौधे का अध्ययन करते समय इनका अध्ययन किस तरह से उपयोगी रहता है, इन सब के बारे में हम विस्तार से बात करेंगे। Phyllosphere फाइलो शब्द से बना है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है लीफ या पत्ती, और rhizosphere राइजोस, राइजो से बना है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है रूट्स। अब जाहिर सी बात है, जो पत्तियां होती हैं वो ज़मीन की सतह से ऊपर होती हैं, तने पे होती हैं, और जो रूट्स होती हैं वो ज़मीन की सतह से नीचे होती हैं। ये अबव ग्राउंड होता है, Phyllosphere अबव ग्राउंड, और rhizosphere below the ground होता है। अब परिभाषा की इनकी बात करें हम rhizosphere की, the zone of soil surrounding a plant root where the biological and chemical activities in the soil are influenced by the root system of plants is called rhizosphere. मृदा का वह हिस्सा जो पादप जड़ की, पादप जड़ के चारों तरफ होता है, जहां पर जैविक व रासायनिक क्रियाएं सबसे ज़्यादा होती हैं और वो जड़ तंत्र द्वारा प्रभावित होती हैं, इन्फ्लुएंस, इन्फ्लुएंस होती हैं, वो स्थान कहलाता है rhizosphere. जैसे ये एक जड़ हो गई, इस जड़ के आसपास का एरिया पादप जड़ द्वारा इन्फ्लुएंस होती है, यहाँ पे होने वाली जैविक व रासायनिक क्रियाएं, तो ये संपूर्ण क्षेत्र कहलाएगा rhizosphere. This zone is about 1 mm wide from the roots but has no distinct edge. It may be more than 1 mm. ये लगभग 1 मिलीमीटर होता है। जड़ का जो क्षेत्र, जड़ होती है उससे 1 मिलीमीटर तक ये होता है, लेकिन ये कोई फिक्स नहीं है कि 1 मिलीमीटर ही होएगा, 1 मिलीमीटर से ज़्यादा भी हो सकता है और इसका कोई एक फिक्स किनारा नहीं है। The rhizosphere is habitat of diverse microbial population that perform various functions or activities and exert numerous effects on plant growth and development. Rhizosphere में सूक्ष्म जीवों की जो संख्या होती है वो सबसे ज़्यादा होती है और अलग-अलग ग्रुप के सूक्ष्म जीव होते हैं, जैसे फ-, फंगाई, बैक्टीरिया, एक्टिनोमाइसिटीज, अ, अलग-अलग तरह के होते हैं और ये अलग-अलग कार्य करते रहते हैं, पर-, गतिविधियां करते रहते हैं और प्लांट के ग्रोथ, वृद्धि व विकास के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रभाव डालते हैं। ये न्यूट्रिएंट साइक्लिंग, पोषक तत्वों के चक्रण में सक्रिय रूप से भाग लेते हैं। प्लांट को फाइटोपैथोजन से बचाते हैं, बायोटिक और एबायोटिक स्ट्रेस से बचाते हैं। लेकिन कुछ कुछ माइक्रोब्स सूक्ष्म जीव ऐसे होते हैं जो प्लांट पैथोजन मतलब रोग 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 उत्पन्न करने का भी काम करते हैं। इसलिए ज़्यादातर लाभदायक रहते हैं, लेकिन कुछ ऐसे होते हैं जो रोग भी पैदा करते हैं पादपों में। It is a small region और जोन ऑफ सॉइल, ये ज़मीन का छोटा भाग होता है। It is directly influenced by root secretion and associated micro organisms. यह सीधे तौर पर प्रभावित होता है। जो rhizosphere होता है वो सीधे तौर पर प्रभावित होता है। किससे? जो ये रूट्स होती है इससे जो सिक्रेशन स्राव निकलते हैं और इसके आसपास जो माइक्रोबिय जो सूक्ष्म जीव रहते हैं उनसे ये सीधे तौर पर प्रभावित होता है। तो दो कारकों से प्रभावित हो गया, एक तो जड़ जड़ से निकलने वाले स्रावों से और दूसरा उसमें रहने वाले सूक्ष्म जीवों से। The term rhizosphere was first coined in 1904 by Lorenz Hiltner. जो rhizosphere शब्द है वो एक वैज्ञानिक लोरेंज हिल्टनर द्वारा 1904 में दिया गया। ये लोरेल लोरेंज हिल्टनर एक जर्मन एग्रोनॉमिस्ट और प्लांट फिजियोलॉजिस्ट थे। इन्होंने प्लांट रूट इंटरफेस को एज ए rhizosphere describe किया। जो राइजो rhizosphere शब्द है वो ग्रीक वर्ड राइजा से उत्पन्न हुआ है, जिसका अर्थ होता है रूट्स या जड़ें। ये मृदा की सतह हो गई। मृदा की सतह के नीचे वाला हिस्सा ये हो गया अपना rhizosphere, rhizosphere. और ये मृदा की सतह से ऊपर वाला हिस्सा हो गया Phyllosphere, जो पत्ती वाला भाग है, तने वाला भाग है, फूलों या फूलों वाला भाग है, ये Phyllosphere हो गया, ये rhizosphere हो गया। Rhizosphere की हमने बात की, जड़ के आसपास वाला क्षेत्र होता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म इसमें रहते हैं। जो rhizosphere में जो सोइल होती है उसको बोला जाता है rhizosphere सोइल। Rhizosphere के तीन भाग होते हैं, एंडोराइजोस्फीयर, एक्टोराइजोस्फीयर और इन दोनों के मध्य पाया जाने वाला भाग राइजोप्लेन। अब हम बात करते हैं rhizosphere के सब डिविजन्स के बारे में। तो तीन इसके सब डिविजन्स होते हैं। पहला होता है एंडोराइजोस्फीयर। ये इसमें क्या क्या शामिल होता है? एंडोडर्मिस और कोर्टेक्स के बीच वाला भाग इसमें शामिल होता है, जहाँ पे in which cations and microbes occupy the apoplastic space. इन दोनों के बीच में जो स्थान होता है उसको कहते हैं एपोप्लास्टिक स्पेस। तो इसमें कैटायंस और माइक्रोब्स पाए जाते हैं। इस एपोप्लास्टिक स्पेस को फ्री स्पेस भी कहा जाता है, जहाँ पर कैटायंस और माइक्रोब्स पाए जाते हैं।
एंडोराइजोस्फीयर के बाद राइजोप्लेन होता है, जो कि रूट एपिडर्मिस और म्यूसिलेज के पास में होता है और ये एंडोराइजोस्फीयर और एक्टोराइजोस्फीयर के बीच में पाया जाता है, तो इसलिए ये इंट्राजोन है। ये राइजोप्लेन हो गया। एंडोराइजोस्फीयर और राइजोप्लेन के बाद आता है ectorhizosphere. Is the outermost zone, सबसे बाहर वाला जोन है rhizosphere का, जो कि राइजोप्लेन से लेके बल्क सोइल या नॉन rhizosphere सोइल तक पाया जाता है। तो सबसे पहले हो गया एंडोराइजोस्फीयर, दूसरा राइजोप्लेन और तीसरा एक्टोराइजोस्फीयर। अब जो rhizosphere होता है एंडोराइजोस्फीयर से लेके एक्टोराइजोस्फीयर तक, इसका कोई डेफिनेबल साइज या शेप नहीं होता। क्यों नहीं होता? Due to plant root systems inherent complexity and diversity. जो प्लांट रूट सिस्टम होता है उसमें काफ़ी जटिलता और विविधता होती है, इसलिए rhizosphere की कोई निश्चित साइज या शेप नहीं है। और rhizosphere में होने वाली केमिकल, फिजिकल और बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज में जो चेंज होता है, बदलाव होता है, उसकी वजह से ये जड़ के आसपास इसकी साइज या शेप बदलती रहती है लगातार। अब हम बात करते हैं Phyllosphere की। The term phyllosphere was coined in 1955 by Last and Runan. Last and Runan नाम के दो वैज्ञानिक हैं, वैज्ञानिक थे, जिन्होंने 1955 में Phyllosphere शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया। Phyllosphere से तात्पर्य है total above ground portion of plant as habitat for microbes. Phyllosphere से तात्पर्य मिट्टी की सतह से ऊपर वाले पोर्शन से है, पौधे के ऊपर वाले पोर्शन से है, जिसमें तना, पत्तियाँ, फूल एवं फल आदि आते हैं। ये सब मिला के कहा जाता है Phyllosphere. जिस तरह से rhizosphere में माइक्रोब्स निवास करते हैं, उसी तरह Phyllosphere में भी काफ़ी माइक्रोब्स निवास करते हैं। Rhizosphere के बाद सेकंड लार्जेस्ट हैबिटेट जो माइक्रोब्स के लिए है वो Phyllosphere ही है। मतलब सबसे ज़्यादा माइक्रोब्स पाए जाते हैं rhizosphere में और उसके बाद माइक्रोब्स पाए जाते हैं Phyllosphere में। तो ये माइक्रोबियल पॉपुलेशन को ज़्यादा से ज़्यादा स्थान प्रदान करते हैं।
अब हम बात करते हैं Phyllosphere के सब डिविजन्स के बारे में। जैसा कि rhizosphere को तीन सब डिवीजन में डिवाइड किया गया है, इसी तरह Phyllosphere को चार ग्रुप्स में सब डिवाइड किया गया है। अभी चार ग्रुप कौन-कौन से हैं जानते हैं हम। सबसे पहले आता है कौलोस्फीयर। प्लांट का जो स्टेम, Phyllosphere में जो प्लांट का स्टेम वाला भाग होता है उसको कहा जाता है कौलोस्फीयर। उसके बाद आता है फाइलोप्लेन। फाइलो का मतलब होता है लीफ। लीफ का जो भी सरफेस एरिया होता है और उस पर जो माइक्रोब्स पाए जाते हैं या जो भी स्फेयर होता है उसको कहेंगे फाइलोप्लेन। फाइलोप्लेन के बाद आता है एंथोस्फीयर। जो प्लांट के फ्लोर वाला पार्ट होता है और उसमें जो स्फेयर होता है या जिसमें जो माइक्रोब्स पाए जाते हैं उसे कहा जाता है एंथोस्फीयर। और लास्ट होता है कार्पोस्फीयर। प्लांट के फ्रूट्स के पास वाला हिस्सा कहलाता है कार्पोस्फीयर। इस तरह से ये चार सब डिवीजन है Phyllosphere के। तीन सब डिवीजन हो गए rhizosphere में और चार सब डिवीजन हो गए Phyllosphere में। अब हम बात करते हैं Phyllosphere और राइजो rhizosphere दोनों के बीच में क्या-क्या अंतर है और किस किस आधार पे इन पे अंतर है, इन सब की बात करते हैं हम। सबसे पहले हम बात करते हैं इनकी परिभाषा के आधार पर क्या-क्या अंतर है। Phyllosphere is the total surface of a plant inhabited by micro organism. Above ground surface होता है और उसमें टोटल सरफेस आता है जिसमें तना, पत्तियाँ, फ्रूट्स और फल सारे आते हैं जिन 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 पे माइक्रोब्स निवास करते हैं। अब हम बात करें rhizosphere की। Is the region of soil that surrounds plant roots which is under the influence of root exudates and root microbiomes. Rhizosphere below ground below ground area है जो कि रूट के आसपास वाला क्षेत्र होता है जिसमें रूट एक्सुडेट्स और रूट माइक्रोबायोम होते हैं वातावरण में। और प्लांट्स के ऊपर वाले भाग व नीचे वाले भाग दोनों में माइक्रोब्स पाए जाते हैं। फंजाई, बैक्टीरिया, एक्टिनोमाइसिटीज और भी छोटे मोटे कई तरह के सूक्ष्म जीव होते हैं। तो इस तरह Phyllosphere में माइक्रोबायोम होता है और rhizosphere में भी माइक्रोबायोम होता है। Phyllosphere की तुलना में rhizosphere में ज़्यादा माइक्रोब्स पाए जाते हैं। अब बात करते हैं रीजन या क्षेत्र के अनुसार इन दोनों में क्या-क्या अंतर होता है। Phyllosphere और rhizosphere में क्या-क्या अंतर है। Phyllosphere में मेनली लीफ सरफेस होता है और rhizosphere में प्लांट रूट्स के समीप वाला सॉइल सरफेस होता है। अब माइक्रो ऑर्गेनिज्म के आधार पर क्या क्या अंतर है rhizosphere में और Phyllosphere में, बात करते हैं। Phyllosphere में केवल एरोबिक सूक्ष्मजीव पाए जाते हैं, जबकि rhizosphere में एरोबिक और अनएरोबिक दोनों प्रकार के सूक्ष्मजीव पाए जाते हैं। इसमें एरोबिक पाए जाते हैं क्योंकि ये ज़मीन के ऊपर वाला हिस्सा है, ऑक्सीजन उन्हें पर्याप्त मिलती रहती है, इसलिए ज़्यादातर एरोबिक ही पाए जाते हैं, अनएरोबिक इसमें नहीं पाए जाते हैं। Rhizosphere ज़मीन के नीचे वाला हिस्सा है, जड़ जड़ क्षेत्र के आसपास वाला हिस्सा है, इसलिए इसमें एरोबिक और अनएरोबिक दोनों प्रकार के माइक्रोब्स पाए जाते हैं। एक्सुडेट्स, जो भी पौधे से स्राव निकलते हैं उसके आधार पर दोनों में क्या क्या अंतर है rhizosphere और Phyllosphere में। Phyllosphere में mainly plant leaf exudates such as amino acid, glucose, fructose, sucrose. ये इसमें प्लांट है, इसमें क्योंकि अबोव ग्राउंड हिस्सा है पौधे का, तो इसमें लीफ एक्सुडेट्स पौधे की पत्तियों से निकलने वाले स्राव इसमें मुख्यतः होते हैं। और ये कौन कौन से होते हैं? Amino acid, glucose, fructose and sucrose. Rhizosphere की बात करें तो रूट एक्सुडेट्स होते हैं, क्योंकि बिलो ग्राउंड पार्ट है, इसलिए इसमें रूट एक्सुडेट्स निकलते हैं। कार्बोहाइड्रेट, अमीनो एसिड और विटामिन इसमें मुख्यतः होते हैं। अब हम बात करते हैं लोकेशन के आधार पर क्या क्या अंतर है। जैसा कि हम जानते हैं कि एक तो अबोव ग्राउंड स्फीयर है और दूसरा बिलो the ground sphere है, तो इनकी लोकेशन क्या है, उप ज़मीन की सतह से ऊपर है या नीचे है, उसके आधार पे क्या अंतर है इसमें। तो हमें स्पष्ट है कि जो Phyllosphere है वो सॉइल सरफेस से ऊपर की तरफ होता है और जो rhizosphere है वो सॉइल सरफेस से नीचे की तरफ स्थित होता है। तो क्लियर सा इनमें अंतर है। अब सब सब डिविजन्स के आधार पे इन इनमें क्या क्या अंतर है। सब डिविजन्स से तात्पर्य है इनके कितने कितने हिस्से हैं, उनके आधार पे क्या क्या अंतर है। तो हम जानते हैं कि rhizosphere में तो तीन मुख्यतः पार्ट हैं और Phyllosphere में चार पार्ट हैं। Phyllosphere के सब डिवीजन है कौलोस्फीयर, फाइलोप्लेन, एंथोस्फीयर, कार्पोस्फीयर। और rhizosphere के पार्ट हैं बाहरी rhizosphere जिसे एक्सोराइजोस्फीयर बोलेंगे, और दूसरा एंडोराइजोस्फीयर। ये इसके मुख्यतः दो पार्ट हैं। इनके बीच में एक एक और पार्ट होता है जिसको राइजोप्लेन कहा जाता है। एंडो आंतरिक हिस्सा हो गया, एक्टो बाहरी वाला हिस्सा हो गया, और इन दोनों के मध्य होता है राइजोप्लेन। अब जैव रासायनिक रूपांतरण क्रियाओं के आधार पर क्या क्या अंतर है इन दोनों में, Phyllosphere और rhizosphere में। Phyllosphere अबोव ग्राउंड पार्ट है, इसलिए इसमें माइक्रोब्स भी कम पाए जाते हैं और यहाँ का वातावरण स्टेबल भी नहीं रहता, इसलिए Phyllosphere का जैव रासायनिक रूपांतरण क्रियाओं में बहुत ही कम योगदान रहता है, या हम बोले कि ना के बराबर योगदान रहता है। Rhizosphere बिलो ग्राउंड पार्ट है, वातावरण है, जो कि बाहरी वातावरण से बहुत ही कम प्रभावित होता है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा अपना योगदान देता है जैव रासायनिक रूपांतरण क्रियाओं में। रूट्स के आसपास rhizosphere में कई तरह के माइक्रोब्स पाए जाते हैं जो कुछ ना कुछ फंक्शंस या एक्टिविटीज़ करते रहते हैं, जैसे डिकम्पोजिशन है, नाइट्रोजन का नाइट्रिफिकेशन है, डीनाइट्रिफिकेशन है, कई तरह की प्रक्रियाएं इनमें होती रहती हैं।